नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे डिजिटल और इंस्टेंट अकाउंट जो हम online account खोल रहे हैं वेरियस बैंकों का। तो इस वीडियो में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। जब आप अकाउंट खोल रहे हैं तो बहुत सारी ऐसे प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो इस वीडियो में हम उस प्रॉब्लम के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे केवाईसी के बारे में, डेबिट कार्ड, पासबुक और इंटरनेट बैंकिंग के बारे में। मेरे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कमेंट सेक्शंस के अंदर कि उन्होंने online account खोला है और नेट बैंकिंग डिसेबल हो गया, किसी को डेबिट कार्ड, किसी को पासबुक, बहुत सारी ऐसी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। तो मैंने सोचा चलो एक वीडियो बना लेते हैं इसके ऊपर। ये भी एक व्यूअर चॉइस वीडियो है, तो इसको हम डिटेल में कवर करेंगे। इस संपूर्ण डिटेल में जानेंगे कि क्या ऐसा रीज़न है जब आप online account खोलते हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, केवाईसी कराना मैंडेटरी है तो क्यों मैंडेटरी है, और वीडियो केवाईसी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं केवाईसी के बारे में। केवाईसी होता है नो your customer. पहले क्या होता था, पाँच दस साल पहले, आई आई थिंक पाँच दस साल पहले की बात होगी, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है। उस टाइम पे क्या होता था, बैंक क्या करते थे, पैन कार्ड, आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड, जो भी आपके पास डिटेल होती थी उसके बेस पे आपका अकाउंट खोल देते थे और आपको किसी प्रकार के केवाईसी करने की ज़रूरत नहीं होती थी। अब गवर्नमेंट को ये लगा कि बहुत सारे स्कैम होने लगे, बहुत सारे फर्जी अकाउंट खोलने लगे, तो गवर्नमेंट ने एक नया पैटर्न स्टार्ट करा जिसका नाम रखा गया केवाईसी। अब केवाईसी के अंदर क्या किया गया, जिसके अकाउंट होल्डर है उसको अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड लेके आके फिजिकली बैंक में ब्रांच में विजिट करना पड़ता था कॉपी लेके, और बायोमेट्रिक होती थी आधार कार्ड नंबर के साथ डालते ही बायोमेट्रिक करते थे, और बायोमेट्रिक करने के बाद जो डाटा मैच हो जाता था, अगर वो जेन्युइन पर्सन हुआ तो डाटा मैच होगा और अकाउंट उनका एक्टिव कर दिया जाता था। तो बहुत सारे एक्टिव अकाउंट ऐसे हुए जिनको उन्होंने क्लोज़ करे क्योंकि उनकी केवाईसी कंप्लीट नहीं थी, फर्जी थे, काफ़ी स्कैम और ब्लैक मनी आ रहा था। तो केवाईसी का एक बेसिक फंडा ये है कि जब भी आप अकाउंट खोलेंगे तो केवाईसी करते समय जो भी आप डिटेल देंगे, चाहे फ़ोन नंबर हो गया, सिग्नेचर हो गया, वो सारी डिटेल आपके अकाउंट को अकाउंट पे लाइफ टाइम तक रहेंगे जब तक वो अकाउंट को आप यूज़ कर रहे हैं। अब जैसे मान के चलिए आपने पहली बार अकाउंट खोला, इंस्टेंट अकाउंट, जो भी online account खोला, चाहे प्राइवेट बैंक के अंदर या गवर्नमेंट बैंक के अंदर, आप केवाईसी करते समय जब आप उसमें जो सिग्नेचर करते हैं वो सिग्नेचर आपके लाइफ टाइम तक रहेगा। जब भी आप चेक देंगे किसी को या कोई भी मॉडिफिकेशन करेंगे अपने बैंक के अंदर, नॉमिनी ऐड ऐड करना, रिमूव करना, तो जो आपका सिग्नेचर है उसको वेरीफाई किया जाता है जब केवाईसी करा था। वो जो सिग्नेचर केवाईसी करते समय स्टार्ट ओपन करते समय अगर वो सिग्नेचर वहाँ से मैच हो जाती है तो आपको अप्रूव कर दिया जाता है, अदरवाइज आपका डिक्लाइन हो जाता है। तो एक सीमलेस बैंक एक्सपीरियंस बनाने के लिए गवर्नमेंट ने ये स्टेप उठाया था, जो कि काफ़ी अच्छा स्टेप है ब्लैक मनी को कंट्रोल करने के लिए। आज के डेट में हम देख रहे हैं केवाईसी जो है दो भागों में डिवाइड हो चुका है। एक वीडियो केवाईसी जिसे वीडियो ई केवाईसी कहा जाता है, एक दूसरा है फिजिकल ब्रांच में जाते हैं।
अगर कोई अकाउंट यूज़र जो Insta online DIgital account खोल चुके हैं या लॉकडाउन से पहले, लॉकडाउन के बाद या लॉकडाउन के टाइम पे उन्होंने खोला है, तो उनको मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी आप DIgital account खोलते हैं पैन और आधार कार्ड के ओटीपी के बेस पे, वो अकाउंट एक साल के लिए मान्य होता है, एक साल के लिए वैलिड होता है अगर आप केवाईसी नहीं कराते हैं तो। लेकिन बीच बीच में कुछ ऐसे एक्सपीरियंस आपको फेस करना पड़ सकता है, जैसे अकाउंट आपका जैसे DIgital account है, कोई भी अकाउंट है तो उसमें इंटरनेट बैंकिंग की समस्या आपको हो सकती है, लॉगिन आईडी आपका डिसेबल कर दिया जाएगा, आप कुछ ट्रांजैक्शन की लिमिट होगी कि इस सर्टेन अमाउंट से ऊपर आप ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, एक एक दिन में इससे ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते, ना आप एफडी बुक कर पाएंगे, ना क्रेडिट कार्ड जैसी चीज़ों का यूज़ कर पाएंगे जो बैंक अदर बैंकों को बैंकों के अंदर जो कस्टमर्स को देती हैं। अब अगर आपको फुली एक्सेस चाहिए तो उसके लिए आपको केवाईसी करानी पड़ेगी। एक साल के अंदर अगर आप केवाईसी नहीं कराते हैं तो आपका अकाउंट जो है परमानेंट डिसेबल कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा, चाहे आप उसके लिए कुछ भी अर्जी करें। अगर आपको एक्टिवेट रखना है बैंक अकाउंट को तो आपको एक साल से पहले वीडियो केवाईसी या फिजिकल ब्रांच में जाके केवाईसी कराना पड़ेगा। वीडियो केवाईसी में एग्जैक्टली होता क्या है, एक आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड की आपकी फिजिकल कॉपी अपने पास रखनी होती है। एक लिंक आता है बैंक के थ्रू से, उस लिंक पे क्लिक करके एक जो एग्जामिन होता है जो आपको वेरीफाई करता है तो आपकी डिटेल, आपकी फ़ोटो कैप्चर करता है और एक कोरे कागज़ पर आपको सिग्नेचर करना होता है। अकाउंट कोरे कागज़ सिग्नेचर करने के बाद आपके आधार कार्ड और PAN card, voter ID card की साथ आपकी फ़ोटो कैप्चर करके अपलोड कर दिया जाता है। केवाईसी को कंप्लीट करने में कम से कम एक से दो दिन का टाइम लगता है बैंक की तरफ से, डिपेंड करता है बैंक की वर्किंग स्पीड के ऊपर। अगर आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद बैंक क्या करता है, आपके एड्रेस पे पासबुक को सेंड कर दिया जाता है। और किसी किसी केस में डेबिट कार्ड पहले मिल जाता है, किसी किसी केस में केवाईसी के बाद मिलता है। तो यह चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपने online account खोला है तो डेबिट कार्ड हो सकता है पहले मिल जाएगा, लेकिन अगर आपके आपको चेकबुक चाहिए तो उसके लिए आपको केवाईसी कंप्लीट करनी पड़ेगी। बिना केवाईसी करे आप ये चीज़ों का यूज़ नहीं कर पाएंगे, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं कि अगर आपका अकाउंट डिसेबल हो जाए इंटरनेट बैंकिंग का, अगर आपने केवाईसी नहीं करा रखा तो आप क्या करें। अगर आपका अकाउंट डिसेबल हो जाए, केवाईसी नहीं करा रखे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले वीडियो केवाईसी कर लीजिए, रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करिए। अगर वीडियो केवाईसी के अंदर हो जाता है वेल एंड गुड है, आपको ब्रांच में विजिट नहीं करना पड़ेगा। अगर वीडियो केवाईसी नहीं होता है तो कस्टमर केयर पे एक बार दोबारा कॉल करिए और उनसे बोलिए कि केवाईसी करते समय मुझे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, केवाईसी करने के लिए आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड ये लेके जाना पड़ेगा, साथ में आपका अकाउंट का डिटेल, चाहे अकाउंट नंबर हो या अकाउंट ओपनिंग जो फॉर्म अगर आपने प्रिंट निकाल रखा तो वो आप लेके जाइए। ब्रांच में विजिट करिए जो आपने आपको ब्रांच मिला हुआ है, वहाँ पे जाके आपको अपनी केवाईसी करानी होगी और उनको ये कहना होगा कि मुझे अपना अकाउंट जो है इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करना है, मैं यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ। पर ध्यान दीजिएगा, जब आप केवाईसी कराते हैं कम से कम एक से दो दिन के बाद ही आप अपने इंटरनेट इंटरनेट बैंकिंग को दोबारा एक्सेस कर पाएंगे। उसके लिए भी हो सकता है आपको दोबारा बैंक में जाना पड़े या आप डेबिट कार्ड या जो आपको मिला हुआ है उसके बेस में पासवर्ड रीसेट करके या एक्टिव कर सकते हैं। किसी किसी केस में क्या होता है, आपको ब्रांच पे जाना मैंडेटरी हो जाता है तो आपको जाना पड़ सकता है। तो कुछ इस प्रकार के फीचर्स हैं जो हमें ध्यान में रखना है जो भी हम इंस्टेंट online account खोलते हैं। अकाउंट क्लोज़र भी इसके ऊपर वीडियो बन चुकी है Insta mine saving account के बारे में। अगर कोई भी online account आपने खोला है तो अकाउंट क्लोज़ करने के पूरे तरीके बताए गए हैं ऑनलाइन से लेकर ऑफलाइन। तो वो लिंक में जो उस वीडियो के लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके उसको चेकआउट करिए और समझिए। अब एक आखिरी क्वेश्चन था कि अगर कोई पर्सन केवाईसी करवाता है और केवाईसी करवाने के बाद भी अगर उसका अकाउंट एक्सेस नहीं हो पा रहा है या कोई दिक्कतें आ रही हैं, और एक सबसे इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि केवाईसी कराते समय अगर मेरा अकाउंट जो मैंने ज़ीरो अकाउंट खोला है और वो ऑटोमेटिकली मतलब मुझे मिनिमम बैलेंस जो मेंटेन करना है प्राइवेट सेक्टर बैंक के अंदर दस हज़ार उस पर कन्वर्ट हो जाए तो क्या मुझे कराना पड़ेगा? बहुत सारे लोग केवाईसी इस वजह से भी नहीं करवाते हैं क्योंकि उनको ये लगता है माइंड में उनका ये डर बैठा होता है कि अगर मैंने केवाईसी करवाए तो जो ज़ीरो अकाउंट की फैसिलिटी है मुझे वो बंद हो जाएगी और मुझे दस हज़ार या पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार जो मिनिमम बैलेंस है उसे मेंटेन करना ही पड़ेगा। पर ऐसा नहीं है। मैं खुद का अपना एक्सपीरियंस बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने एट डबल वन कोटक का अकाउंट खोला था लॉकडाउन से पहले और मैंने सितंबर अक्टूबर में इसकी केवाईसी कराई थी। तो केवाईसी करते समय मैंने ये बोला था कि मुझे जो केवाईसी करनी है जीरो बैलेंस अकाउंट का करना है, आप चाहे तो केवाईसी करते समय जो बैंक के पर्सन एग्जीक्यूटिव आपके घर पे आते हैं उनसे आप वेरीफाई हो सकते हैं। जब आपको संतुष्टि मिले तब तभी आप केवाईसी करा सकते हैं। तो हाँ, केवाईसी के अंदर उस टाइम पे आप एक चीज़ और कर सकते हैं, अगर आपको अब लगता है कि एट डबल वन ये जीरो अकाउंट जो है आपको अच्छा नहीं लग रहा, आप अपग्रेड होना चाहते हैं तो आप अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। केवाईसी करते समय पे जो एग्जीक्यूटिव होगा वो आपके अकाउंट को एग्जीक्यूटिव अकाउंट को जो होगा अपग्रेड कर देगा ऐसे अकाउंट पे जो मिनिमम बैलेंस आपको मेंटेन करना पड़ेगा जो दस हज़ार या पंद्रह हज़ार है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो ओवरऑल ये थी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much.